Good morning students, welcome to Study Centre with Devrishi Bhardwaj. Today's topic is advantages of parallel combination over series combination. मतलब parallel combination series combination से क्यों ज़्यादा अच्छा है, इसकी क्या एडवांटेजेस हैं, आज हम इस टॉपिक को कवर करते हैं। तो देखो इसके कुछ रीजन्स हैं। जैसे बात करते हैं हम Series सर्किट की, जो सर्किट जब Series में होता है तो क्या होता है, व्हेन वन कंपोनेंट फेल, अगर एक कंपोनेंट उसमें से कोई ख़राब हो जाए, फ्यूज़ हो जाए, फेल हो जाए, the circuit is broken as none of component work, तो पूरा सर्किट फेल हो जाएगा, उसमें कोई भी कंपोनेंट वर्क नहीं करेगा। ठीक है, मान लो अगर Series में कुछ कंपोनेंट्स लगे हुए हैं, बल्ब लगा है, फ़ैन लगा है, तो अगर एक भी ख़राब हो जाएगा, एक भी फ्यूज़ हो जाएगा, तो ठीक है ना, तो सेकंड वाला भी वर्क नहीं करेगा। या हम ये कह सकते हैं एक प्रॉब्लम ये भी होगी कि अगर हम किसी एक को हम चाहते हैं ऑफ़ करना तो हम एक को ऑफ़ नहीं कर पाएंगे, सारे ही ऑफ़ हो जाएंगे। या हम ऑन करना चाहते हैं तो सारे ही ऑन होंगे, ये प्रॉब्लम भी रहेगी। ठीक है, तो ये भी पॉइंट लिख सकते हो। तो ये Series combination में ये प्रॉब्लम आती है। सेकंड, जैसे हम कह सकते हैं different appliances have different requirement of current, this can not be satisfied in series as current remain same. देखो Series combination में क्या होता है कि जो करंट रहती है वो चेंज नहीं होती, वो सेम रहती है, लेकिन जो अप्लायंसेस होते हैं अलग अलग जो हम यूज़ कर रहे हैं, कहीं बल्ब कहीं फ़ैन या कुछ भी, तो उनकी अलग अलग रिक्वायरमेंट है कि किसी को कम करंट की आवश्यकता होती है, किसी को ज़्यादा की। लेकिन Series combination में क्या होगा कि वो सबको इक्वल करंट देगा, ठीक है ना, इक्वल करंट ही वहाँ पर फ्लो होगी, तो जो ठीक नहीं है सबके लिए, तो ये भी एक प्रॉब्लम है। ठीक है, third point, the total resistance in parallel circuit is decreased. अब बात करते हैं देखो पैरेलल की। पैरेलल में क्या होता है, अगर पैरेलल में हम जो अप्लायंसेस लगे होते हैं या उनके जो रेजिस्टेंस होती है टोटल, पैरेलल का फॉर्मूला है one upon R is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R, मतलब इस तरीके से निकालते हैं हम रेसिप्रोकल करके। तो इससे क्या होता है, रेजिस्टेंस घट जाती है, कम हो जाती है, और वहीं पर अगर ये Series में लगे हों तो रेजिस्टेंस बढ़ जाती है। तो हम कह सकते हैं कि एडवांटेज मिलता है, यानी रेजिस्टेंस कम हो जाती है। रेजिस्टेंस जितना कम होगी उतना अच्छा है, क्योंकि उससे क्या होगी, इलेक्ट्रिसिटी या करंट फ्लो होने में आसानी होगी। रेजिस्टेंस के कम होने से करंट अच्छे से फ्लो हो पाती है, क्योंकि ये उसको रोकता है, रेजिस्ट करता है। तो पैरेलल में क्या है, ये फ़ायदा मिलता है, एडवांटेज मिलती है। और पैरेलल में एक और एडवांटेज है, देखो in parallel combination all components in the circuit have the same voltage as the source. जो voltage होते हैं वो चेंज नहीं होते, वो सेम रहते हैं parallel combination में। देखो हमारे इंडिया में जितने भी जितने भी इंस्ट्रूमेंट बन, बनते हैं, जितने भी कंपोनेंट्स होते हैं, वो सब 230, 220 इतने voltage की रिक्वायरमेंट रहती है उन सबको। लेकिन अगर इनको सीरीज़ में कनेक्ट कर देंगे तो क्या होगा, voltage पहले वाले के पास आएंगे, सेकंड वाले के पास और कम आएंगे, इस तरीके से voltage पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा, तो वो अच्छा नहीं है। लेकिन अगर इनको पैरेलल में कनेक्ट करते हैं तो पैरेलल में क्या रहता है, सभी के पास voltage इक्वल आते हैं, कोई ही उसमें चेंज नहीं रहता, तो ये एडवांटेज मिलता है। इसके अलावा हम देखो अगर बात करते हैं, अगर हम सीरीज़ में कनेक्ट कर देते हैं तो क्या होगा, उनके जो voltage हैं वो कम होते जाएंगे। तो मान लो हमने कुछ बल्ब लगा दिए सीरीज़ में, तो जो पहले में ब्राइटनेस होगी वो अच्छी नहीं आएगी, मतलब पहले में अच्छी आएगी, दूसरे में कम आएगी, तीसरे में कम, इस तरीके से, क्योंकि क्या हो गया, voltage उनके डिवाइड हो गए। लेकिन अगर हम उनको पैरेलल कनेक्ट करते हैं तो voltage सेम रहेंगे, voltage में कोई चेंज नहीं आएगा, voltage 230 जितनी रिक्वायरमेंट है पूरे के पूरे मिलेंगे, तो सभी की ब्राइटनेस अच्छी होगी, सब बल्ब अच्छे से ग्लो करेंगे, अच्छे से जलेंगे। तो parallel combination में ये एडवांटेज मिलती है। सो आई होप समझ में आ गया होगा कि parallel combination क्यों अच्छा है series combination से। तो हमको यही कॉम्बिनेशन हम घरों में लगाते हैं। अगर आपने ये भी देखा होगा कि घरों में जो स्विचेस होते हैं वो बहुत सारे लगे होते हैं, सभी कंपोनेंट्स के लिए अलग-अलग, हम जिसको ऑन करना चाहें, जिसको ऑफ करना चाहें, ये parallel combination की में ही हम करते हैं। Series combination में तो एक ही ऑन ऑफ रहेगा, लेकिन उससे सारे सारे बंद होंगे, सारे ऑन हो जाएंगे, तो वो अच्छा नहीं है। तो समझ में आया होगा कि क्या एडवांटेजेस हैं। So thank you.